नमस्कार, Amar Ujala के बात बेबाक कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी में आवास मंत्री Madan Kaushik जी से। मदन जी हरिद्वार से चार बार के विधायक हैं, भारतीय जनता पार्टी में लंबे समय से सक्रिय हैं और इस वक्त आवास मंत्री के रूप में उत्तराखंड सरकार में कार्यरत हैं। मदन जी, आपका स्वागत है।
जी नमस्कार।
मदन जी, सबसे पहला सवाल तो ये कि अभी ताज़ा मुद्दा जो सबसे बड़ा है उत्तराखंड में वो ये है कि निकाय चुनाव मई में हो जाने थे लेकिन अभी तक नहीं हुए। परिसीमन का मसला है, मामला कोर्ट में अटका है। सरकार ने कहा था कि हम सर्वोच्च न्यायालय तक जाएंगे, लेकिन बात अभी कहीं अटकी हुई सी है। ये कब हो पाएंगे निकाय चुनाव?
देखिए, सही है कि निकाय चुनाव हमारे मई में कार्यकाल पूरा हुआ था। उस निकाय चुनाव की तैयारी हमने उससे कहीं छः महीने आठ महीने पहले शुरू की थी। बीच में क्या हुआ कि हमारे यहाँ कांग्रेस के हमारे बहुत ऐसे मित्र हैं जो चुनाव को उलझाना चाहते हैं और लगातार आपने देखा होगा एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद, और आज दो रीट, आज चार रीट, आज छः रीट, लगातार डाले।
याचिकाएं लगी, रुड़की का लगा, सब लगी,
आखिर में तो यहाँ तक हो गया, उन्होंने एक रिट लेके गए कि साहब जो सरकार ने काम किया है सरकार को अधिकार नहीं, गवर्नर करना चाहिए। इस पर दो महीने बहस हुई और दो महीने बहस होने के बाद अंततः निर्णय हमारे पक्ष में आया कि सरकार और गवर्नर एक चीज़ हो जाना चाहिए। हम जिस दिन नोटिफिकेशन करने थे, कोर्ट ने हमें पूछा कार्यक्रम, तो हमने कार्यक्रम दिए और कोर्ट ने कहा कि कल आप शाम को पाँच बजे तक नोटिफिकेशन करके न्यायालय में दे दो। हमने चुनाव का नोटिफिकेशन तैयार कर लिया। उसी दिन दोपहर को उसी दिन दोपहर को एक नई रिट डाल के और चुनाव को कहा कि अब रुड़की, बाजपुर और श्रीनगर आप जोड़कर रिजर्वेशन करिए।
जोड़ के, हाँ।
और अगर हम कोई एक चीज़ शुरू करते हैं तो उसके लिए फिर डेढ़ दो महीने लगते हैं। तो अब हमारा चार नवंबर तक का समय है, लेकिन एक इस बीच में दो निर्णय न्यायालय के और आ गए। तो मैं समझता हूँ कि हम खुद न्यायालय में जाकर, क्योंकि जो देहरादून में आया कि साठ गाँव को बाहर करिए, वो ऑलरेडी हमने बाहर किया हुआ है। वो ऑलरेडी न्यायालय के आ, सिंगल बेंच के निर्णय पर हमारा नोटिफिकेशन निरस्त।
मदन जी, यही मैं कहना चाहता हूँ कि आप कह रहे हैं कि ये कांग्रेस भाजपा का मसला है, लेकिन लोगों का मानना है कि कुछ तकनीकी दिक्कतें शुरू से रही और कुछ कानूनी चीज़ों को सरकार ने शुरू से ध्यान में नहीं रखा और गलती सरकार की है कि आज आपने साठ गांव ले लिए फिर आपको हटाने पड़े, तो आपने शुरू में ये ध्यान क्यों नहीं रखा कि इसमें कानूनी अड़चन आ सकती
नहीं नहीं, हमने ना हटाए, हाँ। कहाँ हटाए हमने? शुरू में हमने साठ गाँव लिए, साठ गाँव लेकर कोर्ट में कोई आदमी रिट लेकर गया, कोर्ट ने हमारे उस नोटिफिकेशन को निरस्त कर दिया।
लिए निरस्त किया।
उसके बाद उसको लेकर एक कोई पीआईएल थी, बाद में हमने पूरी प्रक्रिया जैसे कोर्ट ने कहा ऐसे ही की, उस पर उस पीआईएल पे कल निर्णय आ गया। वो हम पहले ही साठ गांव निकाल, वो नोटिफिकेशन निरस्त है हमारा, हमने उस नोटिफिकेशन निरस्त किया हुआ है, लेकिन उस पर फिर दोबारा निर्णय आ गया।
लेकिन जब मूल नोटिफिकेशन जारी हुआ तब इस पीआईएल को ध्यान में नहीं रखा गया।
नहीं नहीं, उस जैसा उस पीआईएल पे डेट लगी दो महीने बाद की, तीन महीने बाद की, आज पीआईएल पे सुनवाई हुई, हम ऑलरेडी उसे निरस्त कर चुके थे, दोबारा फिर उससे निरस्त का निर्णय हुआ।
एक बात बताइए, सरकार, उत्तराखंड जो सरकार है उसके और कोर्ट के बीच में कई सारे कोर्ट ने जैसे अतिक्रमण को लेकर, जो प्राकृतिक संपदा के संरक्षण को लेकर, ऐसे कई सारे कोर्ट के मसले हैं जिनके बीच में उत्तराखंड सरकार में और कोर्ट में तनाव, तो सरकार को क्यों हस्तक्षेप करना पड़ता है? सरकार अपनी ओर से अतिक्रमण को लेकर, चूंकि उत्तराखंड प्राकृतिक संपदाओं से भरपूर क्षेत्र है और हमेशा बात होती कि उत्खनन को लेकर, आप देखिए कोर्ट ने बहुत सख्त टिप्पणी की है कि आप उत्खनन नहीं रोक पा रहे गंगा को लेकर, तो इन सारे मामलों में सरकार और कोर्ट आमने सामने क्यों नजर आते हैं?
देखिए, दो चीज़ें हैं। सरकार जब कोई काम करती है तो वो नीतिगत काम होता है। अगर कोई एक्ट भी बनाना है तो वो सरकार उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखेगी कि जनहित में हम क्या कर सकते हैं, या संशोधन करना तो भी करेंगे। न्यायालय की समीक्षा करने का अपना एक दायरा है और अधिकार है। अगर न्यायालय किसी चीज़ की समीक्षा करके और सरकार को कोई निर्देश जारी करता है, तब सरकार के पास दो रास्ते हैं, या तो उनके उस निर्णय को डबल बेंच में या सुप्रीम कोर्ट में जाए। दूसरा रास्ता यह है कि हम उनके दिशा निर्देशों को मानें। अब सरकार इस दिशा में न्यायालय समय समय पर जो दिशा निर्देश मिलते हैं या निर्णय आते हैं उसके आधार पर हम दोनों काम करते हैं। कई निर्णय हमने माननीय उच्चतम न्यायालय में आकर और उनको हमने सेटिस्फाइड कराया, निरस्त कराया और हमारे पक्ष में हो गए। कई निर्णय हम सिंगल बेंच के डबल बेंच में जीते हैं। कुछ निर्णय ऐसे हैं जिन निर्णयों पर हमने अमल किया है। तो इसलिए कोर्ट को ये कहना या सरकार को ये कहना, जित जिनका जिनका दायरा है उस दायरे में वो दोनों काम कर रहे
मदन जी, एक अपन आम जनता की तरफ से भी बात करें, कोर्ट और सरकार को अलग भी रखें, तो निश्चित तौर पर उत्तराखंड में ऐसा लगता है कि बहुत सारे सैलानी आते हैं लगातार, सबसे बड़ा टूरिस्ट प्लेस है, उसके बावजूद भी जिस तरीके से व्यवस्थाएं होनी चाहिए, प्राकृतिक जो संपदा है वहाँ पर उसका संरक्षण करते हुए सरकार उसको लेके उतनी गंभीर क्यों नहीं नजर आती? ऐसा क्यों लगता है कि उत्खनन हो रहा है, अतिक्रमण हो रहे हैं और उन अतिक्रमणों का खामियाजा तब भुगतना पड़ता है जब कोई केदारनाथ जैसी त्रासदी होती है जो कि पहली सरकार ने भुगती थी। हम ये सोचते हैं कि ऐसी आपदाएं होने से पहले हम सचेत क्यों नहीं हो जाते? आप देखिए लक्सर में जो दिक्कत हो रही है, बाढ़ का पानी आया है, लोग नाराज हैं, परेशान हैं, निश्चित ही कहीं ना कहीं जो विकास कार्य है उनमें भी ध्यान नहीं रखा गया इन चीज़ों को।
हैं। जो राज्य का प्रकृति है वो विषम भौगोलिक परिस्थिति की है, आप सब जानते हैं। सरकार के स्तर पर हम लोग प्रारंभ से ही, चाहे वो हमारी चार धाम यात्रा हो या फिर हमारा ये बरसात का सीजन हो, चाहे हमारी डिजास्टर की टीम हो, चाहे हमारी जनरल जिला प्रशासन हो, इन सब चीज़ों को लेकर शुरू से ही हमने बड़ी एक जैसे प्राकृतिक रूप से हमारा राज्य है उसकी तैयारी की। उसका परिणाम निकल कर यह आया कि आपने देखा होगा पूरे सीजन में, चाहे यात्रा सीजन हो चाहे बरसात हो, इतनी बड़ी प्राकृतिक आपदा जहां आप देखेंगे कि जब बहुत ज़्यादा बरसात आ जाती है और बरसात में एकदम ऐसी परिस्थिति बनती है तो भी हमारे डिजास्टर की टीम वहाँ पंद्रह मिनट में पहुँच जाती है, दस मिनट में पहुँच जाती है। लेकिन अगर आप कहें कि हम उस डिजास्टर को वहीं रोके जहाँ से शुरू हुआ, तो आप जानते हैं कि कितनी भी साइंस और टेक्नोलॉजी बढ़ जाए, ये सही है।
लेकिन कुछ चीजों को कम की, देखिए प्रकृति को हम नहीं रोक सकते, लेकिन अभी दिक्कत ये नहीं हो रही है कि पानी हमारे घर में घुस रहा है, हम पानी के रास्ते में आ गए हैं, वो चीजें तो रोकी। पानी के रास्ते में अगर होटलें बन गई हैं, मकान बन गए हैं, दुकानें बन गई हैं, लोगों ने जमीन को कब्जा कर लिया है, वो तो सरकार की जिम्मेदारी है ना। पानी अपनी तरफ से जो प्रकोप दिखा रहा है वो सरकार उसका नियंत्रण नहीं कर सकती, वहां तो केवल आप आपदा प्रबंधन कर सकते हैं, लेकिन जो आपदा मनुष्य निर्मित है उसके लिए तो सरकार है।
दो चीज़ें हैं, अगर मैं बिल्कुल सच्चाई के साथ कहूँ तो जब हम लोग लोकतंत्र के जो पहलू हैं अगर उस पर ध्यान रखें तो ये सारी चीज़ें एक दिन में नहीं आती।
जरूर जरूर आपके ये बात बेबाक है,
आज आप देखेंगे हमारे यहाँ पाँच सौ पिचासी मलिन बस्ती है। पाँच सौ पिचासी मलिन बस्ती ऐसा नहीं कि राज्य बनने के बाद बनी है, ये राज्य से भी बीस तीस चालीस पचास साल पहले बनी हुई है। और जब वो मलिन बस्ती सारी बस रही होंगी, विभिन्न प्रकार के राजनीतिक कारण नहीं होंगे, विभिन्न प्रकार के अन्य कारण नहीं होंगे, तो आज अगर उन पाँच सौ पिचासी मलिन बस्तियों का कोई निर्णय होता है तो निश्चित रूप से लोकतंत्र में इतना बड़ा निर्णय किसी सरकार के स्तर पर लिया जाना, इसकी संभावना कम रहती है। अध्यादेश हम लेकर आए। ये सही है कि अतिक्रमण जो सड़कों पर है, जो नालियों पर है, जो गलियों में है, उसकी शुरुआत हमने सरकार बनते ही बहुत तेज़ी के साथ शुरू की थी। और शायद पहली बार हुआ होगा कि 500 से ज़्यादा पक्के अतिक्रमण मैंने सड़क से हटा दिए, सब नालियों पे से हटा दिए जो भी थे।
क्योंकि ये तो सीधे सीधे आपके हस्तक्षेप वाला मामला,
हाँ, तो हमने तुरंत हटाए। और जो सड़कों पर, नालियों पर इस तरह का अतिक्रमण आते हैं उसमें हम कोई रियायत भी नहीं करते और हम उसको कहीं ना कहीं किसी का बचाव भी नहीं होना चाहिए। लेकिन कई चीज़ें ऐसी आती हैं कि जो आप जैसा कहा कि हम राज्य में जाएंगे, केदारनाथ की आपदा आई है या बद्रीनाथ के रास्ते में अब बद्रीनाथ जाएंगे या चारों धामों में कहीं कहीं इस तरह का परिस्थिति बनती है, तो वहाँ जहाँ अब हमारी जो ऑल वेदर रोड बन रही है उन सारे पॉइंट को हमने इसमें कंसिडर किया है, ध्यान रखा है।
आपने ध्यान रखा ये।
और कंसिडर करते हुए आप देखेंगे कि जब ये चार धाम जो ऑल वेदर रोड है इस पर वो जो सारे बिंदु या तो उनको छोड़ दिया, उस रोड को छोड़ दिया, उससे अलग उसका दूसरा विकल्प देख लिया या फिर उसको सुरंग के अंदर को निकाल दिया। यानी कुल मिलाकर ये जो व्यवस्था हम लोग बना रहे हैं,
इसकी कोई समय सीमा है सारी कि ये बस क्योंकि
मुझे लग रहा है कि 2019 दिसंबर है तो बन जाएगा तब तक। बहुत तेजी, हाँ, बहुत तेजी के साथ काम चल रहा है।
तब तक बन जाएगा?
आप जाके देखें उत्तराखंड में तो
आपने चूंकि मैं दूसरा सवाल पूछने वाला था, लेकिन 2019 की बात की तो मैं जानना चाहता हूँ 2019 को लेके उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी की क्या स्थिति रहेगी? क्या पांचों सीटें हैं आपके पास? अभी आप विधानसभा में सत्तावन सीटों पे बैठे हैं, तो ये तो मोदी लहर का भी एक तरह से कमाल रहा कि पांचों आई फिर सत्तावन भी आई, लेकिन अब जो चुनाव होगा वो तो मुद्दों पे होगा, सरकार पे होगा, तो आपको क्या लग रहा है 2019 में?
जो आपने कहा वो, वो वही तो अभी भी है। आपने कहा मोदी लहर का चमत्कार था, तो मोदी लहर का चमत्कार अभी भी वो कहाँ जा रहा है?
आपको लगता है मोदी लहर जारी है?
हाँ जारी है। आज को कोई असर नहीं है।
नोटबंदी का, जीएसटी का।
नोटबंदी के बाद उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, ये सब चुनाव हम जीते।
आप उत्तराखंड से हैं, मैं आपको बता, देखिए उत्तराखंड वो जगह है जहां पर कई कोस तक तो दुकान मकान नहीं मिलते, एटीएम की बात छोड़ दीजिए। उत्तराखंड वो राज्य है जहां पर नोटबंदी की वजह से लोग सबसे ज्यादा परेशान हुए, क्योंकि कैश से ही चलती है अर्थव्यवस्था। वहां पर क्रेडिट कार्ड लेके या एटीएम का कार्ड लेके आप घूम नहीं सकते।
नहीं, नहीं, मुझे लगा आप उत्तराखंड गए, गए आपको बहुत दिन हो गए।
नहीं, हम उत्तराखंड लगातार जाते हैं।
नहीं नहीं, उत्तराखंड में तो आप देखेंगे देश का, देश के सबसे शिक्षित दस राज्यों में हमारा
नहीं नहीं, शिक्षा की मैं आप चूंकि पहाड़ की भौगोलिक है, देखिए अभी हम गए थे, हम हम अपनी बैठक के लिए गए थे मुक्तेश्वर में, आपको उदाहरण बताऊं बस, और वहां पर हमने गाड़ी जो चला रहा उस व्यक्ति से, लोग जो मिल रहे हैं उनसे बात की, कहने लगे साहब हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत है, अस्पताल जाना है, इलाज कराना, तो हमारे पास पैसे नहीं है, एटीएम आप देखिए कितनी दूर है, हमें पहला एटीएम मिला बीस किलोमीटर दूर।
मैं, मैं दोनों बता रहा हूँ।
शहर में ये नहीं होगा, अभी आप दिल्ली में बाहर निकलेंगे आपको एटीएम मिल जाएगा।
नहीं नहीं, आप, आप, आपको मैं बताता हूँ, उत्तराखंड राज्य ऐसा राज्य है जहाँ हर परिवार में से एक नौजवान सेना में है, हर परिवार से लगभग एवरेज। उत्तराखंड वो राज्य है देश के शीर्षस्थ पदों पर सबसे ज़्यादा अगर कहीं बैठे हैं तो उत्तराखंड के लोग बैठे हैं। उत्तराखंड वो राज्य है जहाँ जहाँ सेना के सबसे ज़्यादा अधिकारी हैं। उत्तराखंड वो राज्य है जहाँ सबसे ज़्यादा शिक्षा है। उत्तराखंड वो राज्य है जहाँ प्रति व्यक्ति इनकम अनेक राज्यों से बहुत ज़्यादा है। उत्तराखंड वो राज्य है जिस राज्य में सबसे ज़्यादा विश्वविद्यालय है अच्छे अध्यापक के साथ।
मेरा सवाल नोटबंदी पे देखिए, ये सब ये सब तथ्य आप बताइए ना, नोटबंदी का असर से इस सब का क्या लेना देना?
उत्तराखंड वो राज्य है, नहीं नहीं, हाँ, नहीं नहीं, कहाँ कहाँ है नोटबंदी का असर? नोटबंदी के बाद सत्तावन सीटें है ना हमारी,
अच्छा, आप कह रहे हैं कि आपको पांचों सीटें फिर से मिल जाएंगी, दो है। मूल मुद्दा, मेरा मूल सवाल तो ये है, पांच सीट आ रही हैं और भारतीय जनता पार्टी की कुल दो सौ तिरासी की सीटों की स्थिति क्या रहेगी आपके हिसाब से?
सत्तावन पांचों मिलेंगी, पांचों सीटें मिलेंगी। देखिए आज का जो वातावरण है, मोदी जी ने जनता में एक विश्वास पैदा किया और वो विश्वास पैदा किया कि देश को अगर कोई व्यक्ति आज जिस वातावरण में लेकर गया है, उस व्यक्ति का अपना क्या है, अपना घर बार नहीं है, परिवार नहीं है। उस व्यक्ति पर जो विश्वास है आज जनता का, आप, आप, आप चार लोगों से पूछिए, चार लोग अगर आपको, आप उनसे पूछे पेट्रोल के दाम बढ़े, आप उनसे पूछे जीएसटी आई, आप उनसे पूछे नोटबंदी हुई, लेकिन साथ साथ लास्ट में पूछे आप वोट किसे करेंगे, तो कहेंगे वो तो सही है, लेकिन चूंकि मोदी जी का क्या व्यक्तिगत स्वार्थ है,
पर सही क्यों है साहब? मोदी जी कहते थे मेरे समय में तो रुपया कभी गिर ही नहीं सकता, अभी तो सबसे नीचे है रुपया, पेट्रोल डीजल के दाम सबसे ऊंचे स्तर पे है।
रुपया गिरने का कारण आप जानते हैं ना कि देश में आज जिस तरह अर्थव्यवस्था का वातावरण बना है और रुपए का हर हर देश की मुद्रा देखिए आप, भारत में सबसे कम गिरावट है,
मदन जी, ये तो पहले भी यही कारण रहे ना, रुपया पहले भी गिरा तो आंतरिक कारण नहीं थे, बाहरी कारणों से गिरा।
भारत की सबसे कम गिरावट। हाँ नहीं, लेकिन आप ये बताइए उसके बावजूद भी हमने, हाँ तो हमने हमने संभाला ना उसको।
पर मोदी जी ने अपने भाषणों में कहा जो अभी चल भी रहे हैं सोशल मीडिया।
आज आप देखेंगे कि अगर पेट्रोल के दाम बढ़े हैं, पेट्रोल के दाम बढ़ने का कारण है, लेकिन बावजूद इसके आज देश की जनता ने इसको स्वीकार किया कि हाँ ये सारा पैसा अच्छे कामों में लग रहा है, ऐसा नहीं है।
अच्छा, एक बात और बताइए, S C S T act की वजह से सरकार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आपके राज्य में भी इसकी चर्चा हो रही होगी कि सरकार ने जो एस सी एस टी एक्ट में तब्दीली करी, सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानी, इसको लेकर सवर्णों में नाराजगी, अभी इतना बड़ा भारत बंद भी हुआ।
देखिए जब हम सामाजिक स्तर पर काम करते हैं तो कुछ चीज़ें जिनका राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए।
और मैं तो आपसे भी निवेदन करूंगा कि ये राजनीति का मुद्दा नहीं बनना चाहिए।
हम तो नहीं बनाते साहब, राजनीति ही बनाते।
नहीं नहीं, ये बनना ही नहीं चाहिए। देखिए साहब, मैं कहता हूं कि कांग्रेस से भी निवेदन करना चाहता हूं, कांग्रेस के मित्रों से भी ये राजनीतिक मुद्दा नहीं बनना चाहिए। अगर हमारा सामाजिक ताना बाना जिस रूप में खड़ा है, इसको मजबूत होना चाहिए, बजाय इसके। ठीक कानून था, पहले से था, कानून कानून था।
अच्छा, एक मदन जी सीधी बात कि हमारे पास समय, आप एक बात बताइए ना कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पहले जांच हो फिर गिरफ्तारी हो, इसमें क्या गलत है? सीधी गिरफ्तारी क्यों हो जाए? जमानत की भी प्रावधान नहीं है।
देखिए, आपको जब उसके मूल एक्ट में जाओगे तो मूल एक्ट का जो प्राविधान है, तो हमने कोई नया थोड़े, मूल एक्ट का जो प्राविधान है वही तो है।
पर सुप्रीम कोर्ट ने अगर उसमें हस्तक्षेप किया तो, तो अच्छे के लिए किया ना, उसमें क्या गलत है भाई?
नहीं, लेकिन लेकिन समाज,
कई लोग, आप देखिए अस्सी परसेंट आंकड़ा बता रहा हूं पत्रकार होने के, अस्सी परसेंट मामले ऐसे सामने आए हैं जिनमें कि जो शिकायत हुई थी वो गलत निकली। इसका मतलब परेशान करने के लिए एस सी एस टी एक्ट का दुरुपयोग किया गया।
हाँ, लेकिन लेकिन जांच के बाद कार्रवाई भी तो होती है।
लेकिन फिर तुरंत क्यों हो? यही तो हो रहा है, जांच तो हो।
नहीं, लेकिन हमने एक बात कही ना, क्या समाज का एक वर्ग जो इतने वर्षों के बाद उस वर्ग को यदि ये लगता है कि हमें आज उस बाकी वर्ग का विश्वास पैदा होना चाहिए, अगर उसमें कुछ निर्णय लिए गए हैं जो मूल एक्ट के अनुसार थे तो उसमें बुराई नहीं होनी चाहिए।
सुप्रीम कोर्ट सिर्फ इतना कह रही थी कि जांच हो। खैर मुझे पता, आप ये एक लंबी बहस का मुद्दा, चूंकि आप उत्तराखंड से, हम उस पर रहेंगे। आप एक बड़ी इन्वेस्टर मीट कर रहे हैं और मैं एस सी एस टी एक्ट पर और इस सारी बात पर भी कभी आपसे अलग से ज़रूर बात करूंगा Amar Ujala के लिए। लेकिन आप इन्वेस्टर मीट कर रहे हैं, चालीस हज़ार करोड़ का आपने टारगेट रखा, पहली इन्वेस्टर मीट्स में भी इतनी सफलता नहीं मिली, कांग्रेस इसको जुमला बता रही है, सरकार लेकिन इसमें जोर शोर से उतरी है और तगड़ी तैयारी और बहुत दूर नहीं इन्वेस्टर मीट। आपकी क्या तैयारी और क्या लक्ष्य है जो आप हासिल करना चाहते हैं?
अटल बिहारी वाजपेयी जी ने हमें एक औद्योगिक नीति दी, स्पेशल कैटेगरी राज्य दिया, कुछ छूट दी, तो डायरेक्ट हम उद्योग को लेकर आए। लेकिन जो हम खुद जाकर वहाँ हमने हमने रोड शो किया, हमने चंडीगढ़ में किया, हमने बेंगलोर में किया, हमने हैदराबाद में किया, हमने बम्बई में किया, हमने दिल्ली में किया, हमने जाकर अन्य देशों विदेशों में भी किया। हम लोग इंग्लैंड गए, यूके गए, हम लोग सिंगापुर गए, सब जगह जाके हमने सारे जो हमारे इन्वेस्टर्स थे उनको समझाया उत्तराखंड राज्य क्यों अच्छा है। और सबसे आश्चर्य की बात मैं आपको बताता हूँ, वहाँ जब लोगों ने उत्तराखंड को जो एक बार आए हुए हैं, हमारे सबसे बड़े वकील वही बनकर खड़े हो गए। उन्होंने कहा हाँ हम जानते हैं उत्तराखंड राज्य में मैन पावर ठीक है, उत्तराखंड राज्य में पॉलिटिकल न्यूसेंस नहीं है, उत्तराखंड राज्य में सोशल सिक्योरिटी बहुत अच्छी है, उत्तराखंड राज्य का एक माहौल है जो इन्वेस्टर्स के लिए इन्वेस्ट करने के लिए सबसे उपयुक्त स्थान है। और आप देखेंगे हमारे एक सिलेक्टेड हमने दायरा निश्चित किया है कहाँ कहाँ आ सकते हैं राज्य में, उसके बावजूद भी जो हमारा टारगेट है हम आराम से उसे अचीव कर लेंगे राज्य के अनुसार।
चालीस हजार करोड़ का जो आपने हो जाएगा।
हाँ, आराम से अचीव करेंगे।
लेकिन एक सवाल ये आता है, जब उत्तराखंड में उद्योग लगने की बात आती है तो लोगों को चिंता यह सताती कि प्राकृतिक आपदाओं का दोहन होगा, उद्योग लगेंगे तो वो फिर अपने जिस तरीके से प्रदूषण की बात आती है उद्योगों के साथ, जिस तरह ज़मीन वहाँ पर कम है, पहाड़ ज़्यादा है, तो ज़मीन वैसे ही कम है और वो उद्योग लग जाएंगे, तो ऐसा नहीं लगता कि हमको उत्तराखंड में टूरिज्म पे ज़्यादा फोकस करके उद्योग लगाने पे कम जोर?
ये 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 जो हम लोगों ने सेक्टर किए, टूरिज्म सेक्टर को हमने
किन किन क्षेत्रों को आपने चिन्हित किया है उद्योग?
जैसा हमने किया, देखिए हमने आयुर्वेदा, वो उसमें कोई इस तरह का नहीं है। हमने टूरिज्म के टोटल सेक्टर किए हैं जितने हमारे पास हैं, हमने इंफ्रास्ट्रक्चर को किया है। हम लोगों ने इसके साथ साथ जो जो एक प्रमुख रूप से जो जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिस पर कहीं ना कहीं लोगों का एक बड़ा झुकाव प्रारंभ से IT sector, वो हमारे यहाँ आने के लिए तैयार है। हम उस उस दिशा में सोच रहे हैं। तो हमारे जो
लेकिन IT के लिए जिस तरह का मदन जी सेटअप लगता है, क्या संभव हो पाएगा उत्तराखंड?
हाँ IT के लिए हमारा कोटद्वार देहरादून, हाँ दोनों है।
किन शहरों को आप चुन रहे हैं IT के लिए?
तो इसलिए ऐसा नहीं है। मैंने कहा कि हमारे यहाँ हम लोग पहाड़ में भी कुछ अगर हमने हमने कहा कि आप हमारे क्षेत्र में आयुर्वेद को लेकर आइए, आप आप हमारे क्षेत्र में अगर आएंगे तो आप आयुर्वेद का एक इतना बड़ा सेक्टर है, अगर आप देखेंगे बहुत बड़ा सेक्टर है, इसमें ऐसे खुलता है ये, तो उसमें आप आइए। आज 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 जिस प्रकार बाबा रामदेव ने खड़े होकर उत्तराखंड का नाम पूरे देश को दिया है, तो लोग उस दिशा में विचार कर रहे हैं। आज पूरा हमारा ऋषिकेश आप देखिए, ऋषिकेश में आपको पाँच चार हज़ार आपको हफ्ते भर में काउंट करेंगे तो फॉरेनर नजर आएंगे आपको, जो केवल आयुर्वेद के रूप में अपना इलाज कर रहे हैं, योग कर रहे हैं, योग के लिए आ रहे हैं। तो ऐसा नहीं है, आपकी बात सही है कि हम लोग दोनों सेक्टर को तालमेल करके चल रहे हैं। हरिद्वार, देहरादून और उधम सिंह नगर को जहां हम बड़े उद्योग के लिए व्यवस्थित कर रहे हैं, वहाँ छोटे और जो प्रदूषण रहित उद्योग है उनको हम पहाड़ की तरफ आगे बढ़ा रहे हैं।
पर आगे कहीं ना कहीं इससे संसाधन जो है उन पर दोहन होगा, उन पर जोर पड़ेगा, और ऐसा नहीं लगता कि ये कहीं ना कहीं जो संतुलन है वहां पर प्राकृतिक
नहीं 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 नहीं, नहीं देखिए आप नहीं नहीं संतुलन बना के हम लोग चल रहे हैं। अब आप टिहरी झील पे जाइए, अगर टिहरी झील में हम चाहते हैं अच्छा, पाँच चार अच्छे होटल आए, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो, तो उसमें बुराई क्या है? आना ही है वो, हम उसको करना ही है हमें। अगर हम इस रूप में करते हैं तो तभी तो अच्छा आपको लगेगा।
एक उत्तराखंड की जब भी बात होती है, आप भारतीय जनता पार्टी से इतने लंबे समय से जुड़े हैं लगातार, वहाँ पर गुटबाजी की बहुत ज़्यादा बात आती है कि उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी में बहुत तगड़ी गुटबाजी है और सामने सब दिखते हैं, एक और सत्तावन सीटें जीत ली हैं, उसके बावजूद भी पूर्व में भी कांग्रेस को जब भी फायदा मिला है वो भाजपा की गुटबाजी की वजह से मिला है।
देखिए, जहाँ सत्तावन सीटें जीत कर और राज्य की पांचों लोकसभा जीत कर निकाय में हम विपक्ष में होने के बावजूद मैक्सिमम निकाय और सारे नगर निगम हमारे पास हों, तो वहाँ अगर छोटा मोटा इस तरह की कोई बात होती है तो मैं समझता हूँ वो उस आप गुटबाजी का नाम आ, मैं नहीं दूंगा, बल्कि मैं ये कहूँगा कि राज्य में आज हमारे मुख्यमंत्री हैं, बताइए सारे मुख्यमंत्री के नेतृत्व में काम कर रहे हैं, संगठन के नेतृत्व में सब लोग काम कर रहे हैं। गुटबाजी तो कांग्रेस में है। आज कांग्रेस में ग्यारह विधायक है, ग्यारह उनके गुट है, ग्यारह का नेतृत्व है। एक कहता है दक्षिण चलो, दूसरा उसी को कहता है ये गलत कह रहा है, इसको पूरब जाना चाहिए। हमारे यहाँ तो एक बार निर्णय हुआ कि दक्षिण चलना है, उसके बाद या पूरब चलना है या पश्चिम चलना है, उसके बाद नो, कोई डिस्कशन नहीं, नो डिस्कशन, चलना है, निर्णय हो गया।
आपकी खुद की भी कुछ तनातनी की शुरुआत में बातें आई, जब हरिद्वार के सांसद के टिकट की बातें आई उस वक्त आया कि आपकी,
मैंने कहा कि देखिए टिकट हुआ सबसे ज़्यादा विधानसभा चौदह है ना, चौदह में सबसे ज़्यादा विधानसभा जीतने वाला मेरा विधानसभा है, तो अगर तनातनी की बात आती तो कैसे जीतते?
लेकिन ये तो था कि आपकी ख्वाहिश थी,
हाँ, ख्वाहिश थी तो बुराई क्या है भाई, हर व्यक्ति की एक ख्वाहिश होती है।
ख्वाहिश होने बुराई नहीं, लेकिन उस वक्त एक बात सामने आई थी कि आप नहीं चाह रहे थे कि किसी और को मिले और जिसको मिल जाए फिर वो जीते नहीं।
नहीं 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 नहीं, क्यों? अगर ना, मैंने कहा ना सबसे ज्यादा हमारे विधानसभा जीते हैं, ये नहीं हो सकता। हमारे यहाँ निर्णय होने तक सबको अधिकार है सब कुछ करने का, निर्णय के बाद सबको एक अधिकार है, वो कमल का फूल भारतीय जनता पार्टी, उससे अलग कोई सोचने की बात
लेकिन अभी भी सांसद बनकर लोकसभा में आने की ख्वाहिश तो आपकी बनी हुई है मदन जी, आपकी ख्वाहिश तो है, आगे मौका मिलेगा तो सांसद लड़ना।
नहीं। नहीं, हमारे यहाँ देखिए दो चीजें होती हैं, मैं दो चीज बताता हूँ, मैं, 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 मैं दो चीज बताता हूँ आपको। इसमें पार्टी का जो वातावरण है या पार्टी के अंदर जो एक हमारा काडर बेस है, इस काडर में एक चीज सब कार्यकर्ताओं का है कि मेरी योग्यता के अनुसार मुझे पार्टी कुछ काम देगी, जो काम देगी वो मुझे करना है। और जहां तक सवाल है उचित स्थान पर अगर आपके मन में कुछ आप बताइए, लेकिन कुल मिलाकर आप ये मानकर चलिए कि पार्टी सब देखती है, योग्यता और उसके आधार पर आपको काम देती है और वही काम हम करते हैं।
मदन जी बहुत ही कम वक्त है, लेकिन एक आखिरी सवाल, चूंकि मैं उन Madan Kaushik जी से बात कर रहा हूं जिन्होंने एक लंबा समय भारतीय जनता पार्टी को दिया है और संसद बनने की ये सही बात है कि हम विधानसभा लड़ रहे हैं तो संसद का चुनाव लड़के सांसद बन के क्यों नहीं जा सकते। वैसे ही एक ये मजबूरी वहाँ पर क्यों है कि कोई पहाड़ का ही व्यक्ति मुख्यमंत्री बनेगा, कोई दूसरा व्यक्ति क्यों नहीं? क्या Madan Kaushik के मन में कभी मुख्यमंत्री बनने की भी ख्वाहिश है?
देखिए दो चीज़ें हैं। जहाँ तक सवाल है इस चीज़ का जो आपने कहा कि आप देखेंगे कि नित्यानंद स्वामी पहाड़ के नहीं थे, मुख्यमंत्री बने। ये तो जब मौका मिलता है जिसको पार्टी नेतृत्व तय करता है वो काम करता है। आज त्रिवेंद्र रावत जी के नेतृत्व में सरकार बहुत अच्छी चल रही है, बहुत बढ़िया काम हो रहा है, हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं, इसलिए इस विषय की तो चर्चा भी नहीं होनी चाहिए। ये विषय तो नहीं, ख्वाहिश तो मैंने कहा ना, ख्वाहिश का कोई अर्थ नहीं है।
पर कभी कभी ख्वाहिश आगे?
हमारे यहाँ तो एक ही चीज़ है, सब बैठे निर्णय करें, निर्णय होने के बाद सब उस निर्णय को इम्प्लीमेंट करें, यही हम लोग करते हैं।
हाँ, हम उम्मीद करते हैं कि मदन जी आवास मंत्री के रूप में और भारतीय जनता पार्टी के समर्पित कार्यकर्ता के रूप में सतत इसी तरह काम करते रहेंगे। Amar Ujala से Baat Bebak में बात करने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। तो ये थे Madan Kaushik जी, जो उत्तराखंड सरकार में आवास मंत्री हैं, वहां पर भारतीय जनता पार्टी के सरकार के प्रवक्ता भी हैं और हरिद्वार से विधायक भी हैं। मदन जी, हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगली बार फिर Baat Bebak में किसी हस्ती के साथ हम आपसे रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।